हेलो फ्रेंड्स वेल्कम है आपका भीहार लाइफ इस्टेल और कुकिंग चैनल में आज मैं आप सब के लिए ओनियन पकोड़ा रेस्पी लेकर आया गई हूँ जो कि मैंने बहुत क्रेस्पी बनाया हुआ है और बहुत ही कम मसाले से इसे बनाया हुआ है फ्रेंड्स ओनियन इसे बनाया है इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने चार पीस ओनियन को अच्छे से चॉप कर लिया है और दो तीन ग्रीन चीली लिया एक चमच अधा चमच पलेग पेपर और आधा चमच का स्मीरी रेड चीली या इसमें एक चम्मच के अंदाश से पानी को आड़ करेंगे और बरावर से मिक्स करेंगे और इसमें ज्यादा रखना है अब देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया इसे 5 मिंट के लिए रेश्ट पे रख देंगे अगर आपके पास टाइम ना हो तो 2 मिंट के लिए करके पकोड़े को हम इसमें आड़ कर लेंगे आप अपने च्छुइस के मताविक पकोड़े को छोटेवड़े साइज का बना सकते हैं इसे मेडियम टू लो फपे 2 साइट से पलटते हुए क्रेश्पी का फराइगे अगर आप बहुत क्रेश्पी सा पकोड़ा खाना चाहत बेल आइकन के गंटी को पुस्ट कर लेजे ताके हर नए वीडियो की नेटिफिकेसन आप तक सबसे पहले पहुँचे आप देख सकते हैं पकोड़ा हमरा तल के रेडी हो चुका है ऐसे ही बारी बारी से एट करते हुए अगर आप भी क्रेश्पी सा पकोड़ा बनाना चाहते हैं तो इस रेस्पी को एक बर जरूर ट्राइक कर यह मैंने बहुत सारे पकोड़े को फ़राई कर लिया आप देख सकते हैं बहुत ही क्रेश्पी बनाए और बहुत सुपर टेश्टी दिख रहा है तो फिर आज की मेरी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए आज के लिए वसी इतना ही फिर मिलती हूं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ अपना क्याल रखिएगा दो में याद रखिएगा अल्ला हाफीज